Hello friends, welcome to Akashvani Tech. आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि voicemeeter banana को कैसे समझना है। ठीक है, मैं ये नहीं बताऊंगा कि कैसे माइक अटैच करना है, दो दो साउंड कैसे लेके आनी है। मैं आपको समझा ही दूंगा कि आप इसमें कुछ भी कर सकते हैं, अपनी मन मर्जी से आप चाहे तो कुछ भी कर सकते हैं इस voicemeeter banana में। तो सबसे पहला स्टेप क्या करना है, सबसे पहला स्टेप जो है ये मैं आपको बताता हूँ ये क्या होता है। अब यहाँ पे देखिए कि सबसे पहले आपने देखना है कि आपका जो कंप्यूटर है ना, उसमें कितने स्पीकर अटैच हैं। अब मेरा जो कंप्यूटर है उसमें सिर्फ दो ही स्पीकर अटैच है। एक तो मेरा हेडफोन वाले स्पीकर अटैच हैं और दूसरा मेरा जो कंप्यूटर की जो स्क्रीन है, जो सैमसंग की जो मेरा टीवी है, उसके उसके अंदर भी स्पीकर हैं। तो ये स्पीकर मेरे अटैच हैं। ठीक है, तो यहाँ पे दो स्पीकर हैं। अब यहाँ पे देख पा रहे होंगे सैमसंग, अगर मैं यहाँ पे सेलेक्ट कर देता हूँ तो जो भी आवाज़ होगी कंप्यूटर की वो मेरे सिर्फ स्पीकर में जाएगी, जो मेरे सैमसंग के स्पीकर हैं उसमें जाएगी अगर मैं यहाँ पे ये सेलेक्ट कर देता हूँ तो। ठीक है, इतना तो आपको पता ही होगा। अब यहाँ पे मैं स्पीकर सेलेक्ट कर देता हूँ तो जो आवाज़ है यहाँ पे वो मेरे हेडफोन में आ, आ रही है। ठीक है, तो ये दो स्पीकर यहाँ पे मेरे पास अभी हैं। ठीक है, तो voicemeeter banana आप इंस्टॉल अगर नहीं करोगे तो ये दो ही ऑप्शन यहाँ पे आपको दिखाई देते हैं। ठीक है, तो voicemeeter banana आपने पहले तो इंस्टॉल कर लेना है। मैं ये नहीं बताऊंगा डाउनलोड कैसे करना है, इंस्टॉल कैसे, ये तो कोई भी कर लेता है। ठीक है, तो ये सेट, ये इंटरफेस आपका ओपन हो जाएगा voicemeeter banana का। अभी यहाँ पे दिखाते, सबसे पहले देखिए कन्फ्यू-, मतलब लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि ये है क्या चीज़, इतने सारा चीज़ क्या है, कुछ भी नहीं है भाई। सबसे पहले जो कैसेट वैसेट दिख रही है ये आपको कंफ्यूज कर देती है, A one A two B one B two क्या है, कुछ भी नहीं है, इसको भूल जाइए, दिमाग से निकाल दीजिए इसको। ये रिकॉर्डर, ये रिकॉर्डर है, मतलब एक वो नहीं बोलते कि हम जो भी आवाज़ देंगे वो रिकॉर्ड कर देगा, ठीक है, तो वो चीज़ है बस ये, और कुछ भी नहीं है। ठीक है, तो ये इसके आपने ध्यान नहीं देना, ये भी मैं बताऊँगा लास्ट में एक्स्ट्रा में इसमें। चलो मैं बता देता हूँ, यहाँ पे बस ये रिकॉर्ड करता है आपकी आवाज़ को, एक कैसेट समझ लीजिए, बस ये रिकॉर्डिंग के लिए यूज़ होता है। तो इसको आप भूल जाइए, इस एरिया को आप भूल जाइए जो भी है। अब यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे A one A two A three, ठीक है, तो ये यहाँ पे आपने वो डिवाइस सेलेक्ट करने हैं जहाँ पे आपने आवाज़ पहुँचानी है। अब मेरे कंप्यूटर में कितने डिवाइस कनेक्टेड है, मैंने आपसे कितने डिवाइस बताया था, कितने डिवाइस कनेक्टेड है, दो डिवाइस कनेक्टेड है। पहला डिवाइस कनेक्टेड है मेरा सैमसंग का टीवी, दूसरी डिवाइस कनेक्टेड है मेरा जो स्पीकर है वे। आउटपुट की बात कर रहा हूँ, जहाँ से आवाज़ आती है वो डिवाइस कितने हैं। एक तो यहाँ से आवाज़ आती है मेरे हेडफोन से पहली, और यहाँ पे मेरे कंप्यूटर जो स्क्रीन है उससे आवाज़ आती है, उसमें स्पीकर है, तो दूसरी वो डिवाइस होगी। तो यहाँ पे मैं पहली जो डिवाइस है उसको नाम दे देता हूँ यहाँ पे सैमसंग, जो मेरे कंप्यूटर जो मेरा एलसीडी है वो, ठीक है, और ए टू यहाँ पे दे देता हूँ जो मेरे स्पीकर हैं वो, ठीक है। तो ए वन का मतलब हो गया मेरा सैमसंग का जो मेरा स्पीकर है वो, और ए टू यहाँ पे मतलब हो गया यहाँ पे स्पीकर हैं जो मेरे कान वाले स्पीकर है वो।
अभी ये जो वर्चुअल इनपुट है ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और ठीक है, तो ये सब कुछ करने से पहले आपने दो चीज़ करनी है। आपको क्या क्या चाहिए होता है अगर आप कंप्यूटर चलाते हैं, आपको क्या चाहिए होता है, ठीक है। आपको चाहिए होता है कि एक डिवाइस हो जिसमें आप आउटपुट दें, ठीक है, और एक डिवाइस होती है माइक्रोफोन जिसमें आप इनपुट देते हैं। जैसे मैं बोल रहा हूँ तो इनपुट जा रही है मेरे कंप्यूटर में। दो ही चीज़ चाहिए होती हैं आपको इंटरेक्ट करने के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे आउटपुट के लिए तो यहाँ पे दो चीज़ें हो गई यहाँ पे, ठीक है। तो जो आ, तो यहाँ पे आपने अपना जो ये है ना वॉइस मीटर इनपुट वायो वायो ये सिलेक्ट कर लेना है, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे ये सिलेक्ट कर लेना है। अब मैं जैसे मैंने आपको बताया था कि आवाज़ आपको स्पीकर में पहुँचानी है तो स्पीकर सेलेक्ट करेंगे, और सैमसंग में पहुँचानी है जो मेरे स्पीकर है तो ये सिलेक्ट करेंगे। अगर आपको आवाज़ सॉफ्टवेयर के थ्रू पहुँचानी है डिफरेंट डिवाइसेस में तो यहाँ पे हम सोनी ये जो वॉइस मीटर वायो ये सिलेक्ट करेंगे। अब जहाँ भी पहुँचानी है हम इस एप्लीकेशन के थ्रू कहीं पे भी पहुँचा सकते हैं। हम ये ऑप्शन भी यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। जैसे स्पीकर में पहुँचानी थी ना तो वो यहाँ पे भी हम कर सकते हैं वो चीज़, ठीक है। तो यहाँ पे आपने प्लेबैक जो डिवाइस होती है वो हमारा स्पीकर्स होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आपने ये सिलेक्ट करना है वॉइस मीटर वायो, ठीक है, सबसे पहले ये। और दूसरी चीज़ है यहाँ पे साउंड में चले जाना है। साउंड में जाके रिकॉर्डिंग में आप जाएंगे, ठीक है। जो आपका मतलब माइक्रोफोन है वो कौन सा यूज़ करना है, वो आपने वॉइस मीटर ऑक्स आउटपुट जहाँ पे होगा, यहाँ पे आपको इसको सेट सेट डिफ़ॉल्ट लिखा होगा, उसमें आपने करके यहाँ पे ओके कर देना है। ये दो चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो अभी क्या करना, वरना आपकी आवाज़ नहीं आएगी, ठीक है, पहले बता रहा हूँ मैं, आवाज़ नहीं आएगी आपकी। <laughs> तो अभी क्या करना है, अभी ये बताता हूँ मैं वर्चुअल इनपुट क्या होता है। वर्चुअल इनपुट आपका ए वन ए टू है। देखिए अभी जो भी मैं, देखिए अभी यहाँ पे कुछ भी सिलेक्ट नहीं करता हूँ, तो यहाँ पे जैसे ही आप इसको ऐसे करते हैं तो एक टुनुंग टुनुंग ऐसे आवाज़ आती है ना, तो वो आवाज़ नहीं आएगी। तो कम ये जो होती है हमारी कंप्यूटर की आवाज़ है ये, जैसे टुनुंग टुनुंग बोलती है ना, ये ऐसे ऐसे करते हैं इसको, जो ये हमारा बार है इसका आगे पीछे करते हैं, टनंग टनंग की आवाज़ आती है, तो वो आवाज़ कहीं पे भी नहीं आएगी। अभी ये हमारी कंप्यूटर की आवाज़ है ना, या फिर मैं कोई वीडियो चलाता हूँ इस तरीके से, मेरी कोई पुरानी वीडियो है, जैसे अलगाटो की वीडियो, कुछ भी वीडियो मैं चलाता हूँ यहाँ पे, तो यहाँ पे मेरी आवाज़ नहीं जाएगी। अब जो कंप्यूटर की आवाज़ को मुझे कहाँ कहाँ पहुँचाना है, यहाँ पे मेरे पास दो ऑप्शन है, हमने दो डिवाइस सेलेक्ट की थी, या तो मेरा हेडफोन या मेरे जो टीवी का स्पीकर है वो, या फिर दोनों, ठीक है। अगर मुझे आवाज़ मेरे हेडफोन में चाहिए, सिर्फ मेरे हेडफोन में चाहिए, तो यहाँ पे ए टू सेलेक्ट कर दूंगा। अभी मैं जो भी यहाँ पे करूँगा ना तो मेरे हेडफोन में आ रही है आवाज़ इस टाइम, जो कुछ भी मैं यहाँ पे ऐसे कर रहा हूँ तो ये मेरे हेडफोन में आ रही है आवाज़, ठीक है, क्योंकि ए टू मैंने यहाँ पे हेडफोन सेलेक्ट किया है तो यहाँ पे हेडफोन में आ रही है। तो यहाँ पे ए टू अगर मैं सेलेक्ट नहीं करता हूँ तो आवाज़ कहीं पे भी नहीं जाएगी। हाँ, अगर ए वन सेलेक्ट करता हूँ तो मेरे जो आवाज़ है, कंप्यूटर की जो आवाज़ है <coughs> सॉरी, मेरी आवाज़ नहीं, जो कंप्यूटर की आवाज़ है, ये ये होती है कंप्यूटर की आवाज़ है, टुनुंग टुनुंग बोलती है ना ये, तो ये कंप्यूटर की आवाज़ है, कंप्यूटर के अंदर जो साउंड पैदा हो रही है वो आवाज़ है। तो उसको अगर मैं यहाँ पे ए टू में सेलेक्ट कर देता हूँ, ए वन में भी सिलेक्ट करता हूँ, ए टू में भी सिलेक्ट करता हूँ, तो ये जो आवाज़ है मेरी इसमें भी आएगी और मेरे जो स्पीक जो मेरा टीवी है उसमें भी जाएगी ये आवाज़, ठीक है। तो ये आपका खेल यहाँ पर ख़त्म हो गया स्पीकर्स का, ठीक है। तो वो सोचते हैं ना कि आवाज़ कहाँ कहाँ पहुँचानी है, दो जगह पहुँचानी है। अब यहाँ पे बात करते हैं कैप्चर कार्ड की, ठीक है। अभी यहाँ पे मैं कैप्चर कार्ड यूज़ कर रहा हूँ, यहाँ पे मेरा डिटेक्ट नहीं हुआ है कैप्चर कार्ड, दिखा देता हूँ। यहाँ पे कोई कैप्चर कार्ड डिटेक्ट नहीं हुआ है। अगर आप एलगाटो यूज़ करते हैं वो कैप्चर कार्ड यहाँ पे डिटेक्ट हो जाएगा, लेकिन यहाँ पे मेरा कोई सस्ता सा कैप्चर कार्ड है वो अगर आपका डिटेक्ट नहीं होता है यहाँ पे, तो उसका भी मैं बता देता हूँ। तो यहाँ पे अगर मैंने सैमसंग जो मेरा टीवी है ना, अब कैप्चर कार्ड को कनेक्ट कैसे करते हैं हम लोग, ठीक है, तो वो मैं आपको बताता हूँ। जैसे कैप्चर कार्ड मैंने यूज़ किया है वो एक H D M I splitter के थ्रू यूज़ कर रहा हूँ, ठीक है। तो एक ऐसे एच डी एम आई आता है, दो एच डी एम आई बन जाते हैं। एक एच डी एम आई तो मेरे कंप्यूटर में चला गया, जो मॉनिटर है इसमें चला गया, और दूसरा एच डी एम आई नीचे लगा हुआ है, ठीक है, कैप्चर कार्ड, उसी से मैं ये रिकॉर्ड कर रहा हूँ अभी फ़िलहाल। ऐसा मत समझिए कि ये जो मेरी पी सी है ये पीसी अलग है, जो आप स्क्रीन पे देख रहे हैं ये अलग है, लेकिन जो मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ ना वो स्ट्रीमिंग पीसी की हेल्प से रिकॉर्ड कर रहा हूँ इस टाइम। तो मैं देख पा रहा हूँ यहाँ पे, देखिए अगर मैं यहाँ पे अगर इसको डिसलेक्ट कर देता हूँ ना, तो यहाँ पे मैं टुनुंग टुनुंग करता हूँ इस तरीके से, तो आवाज़ आवाज़ नहीं जा रही है यहाँ पे बिल्कुल भी। अगर यहाँ पे ए वन में सेलेक्ट कर देता हूँ, मतलब जो आवाज़ है वो मेरी कैप्चर कार्ड में भी जा रही है, तो आवाज़ जो है मेरी कैप्चर कार्ड में भी जाएगी और मेरी टीवी में भी जाएगी। ए टू का मतलब है जो मेरे हेडफोन है ये, ठीक है। तो ये मेरा जो है स्पीकर का पूरा काम ख़त्म हो चुका है फ़िलहाल तो, ठीक है। अभी और भी बताऊंगा मैं, यहाँ पे भी A one A two A one A two है, ये आपको ध्यान नहीं देना, ये इनपुट डिवाइस है, ये भी मैं बताऊंगा क्या है। अब आते हैं इस पोर्शन में, ये पोर्शन क्या है, ये कुछ नहीं है, बस आपका जो आपकी वो है ना, क्या कहते हैं कि इक्वल, एक इक्वलाइज़र आप यूज़ करना चाहते हैं इस तरीके से वो यूज़ कर सकते हैं। मोड्स हैं काफ़ी सारे, लेकिन ये कुछ काम की चीज़ नहीं है। म्यूट करना चाहते हैं यहाँ पे म्यूट कर सकते हैं। जैसे कि मैं क्या बताऊँ, जैसे कि मैं साउंड प्रोड्यूस कर रहा हूँ ना, तो यहाँ पे ये जैसे लेवल बढ़ रहे हैं तो ये चीज़ दिखाएगा यहाँ पे, जो ये पोर्शन है। तो इसको मैं कर देता हूँ नॉर्मल मोड। तो ये मास्टर जो सेक्शन है ना, यहाँ पे बस आपकी आवाज़ ऊपर नीचे कम ज़्यादा यहाँ पे आप कर सकते हैं, ठीक है। जैसे ए वन साउंड है तो ये ए वन का पोर्शन है ये वाला, जैसे कितनी आवाज़ पहुँचानी है मुझे तो यहाँ पे मैं ऊपर नीचे कर सकता हूँ इस तरीके से, ज़ीरो पे सेलेक्ट कर देता हूँ, ठीक है। अब मान लीजिए यहाँ पे ए वन है, यहाँ पे मैं म्यूट करता हूँ तो भी कोई आवाज़ नहीं आएगी। देखिए मैं टुनुंग टुनुंग करूँगा ना यहाँ पे तो कोई आवाज़ नहीं आएगी, क्योंकि यहाँ पे मैंने म्यूट कर दिया। जैसे ही मैं अनम्यूट करूँगा तो ये टुनुंग टुनुंग ये भी लेवल ऊपर होने लग गया। बस यही है मास्टर सेक्शन में, इतना ध्यान देने की ज़रूरत है नहीं है। तो ये मास्टर सेक्शन है। अब सारा खेल तो हमारा कंप्लीट हो चुका है। जैसे जो भी स्पीकर हैं वो हमारे, हमें पता चल गया कि साउंड कैसे डाइवर्ट करनी है दो दो, या इसमें या इसमें या फिर दोनों में। ये काम हमारा ख़त्म हो चुका है। अब आते हैं माइक्रोफोन की बारी।
माइक्रोफोन में क्या होता है कि जो बी टू ऑप्शन दिया गया है ना आपको, ये जो बी टू ऑप्शन है ये आपका माइक्रोफोन का है स्पेशली। जो भी मैं यहाँ से बोल रहा हूँ ना, यहाँ पे से बोल रहा हूँ तो वो मेरा जा रहा है। देखिए यहाँ पे डिटेक्ट हो रहा है। सबसे पहले क्या करना है, अपने माइक यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। जो भी आपका माइक्रोफोन है वो यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना। जैसे रियल टेक का माइक्रोफोन है जो डिफ़ॉल्ट यही रहता है आपका, ठीक है। जो माइक्रोफोन होता है ना, आप जैसे जो ऑक्स के जैक होते हैं three point five, two point five M M का जैक जो होते हैं वो यहाँ पे ये होते हैं, ठीक है। तो इसको आपने सेलेक्ट कर लेना अपना जो भी माइक्रोफोन है, या फिर आपको नहीं पता अगर माइक्रोफोन कौन सा है तो आप साउंड सेक्शन में चले जाइए, तो रिकॉर्डिंग में जाओगे ना तो यहाँ पे आपको माइक्रोफोन आपका दिख जाएगा। अभी तो ये आ, मतलब हो नहीं रहा ऊपर नीचे। अगर आ, अगर मैंने अपना सॉफ्टवेयर इंस्टॉल नहीं किया होता तो यहाँ पे ये ऊपर नीचे फुदक रहा होता, ये माइक्रोफोन ये ऊपर नीचे हो रहा होता, ठीक है। तो ये मेरा माइक्रोफोन है रियल टेक ऑडियो नाम से, ठीक है। तो ये डिवाइस आपने सेलेक्ट कर लेनी है यहाँ पे। तो वॉइस यहाँ पे जाता हूँ मैं, तो यहाँ पे डिवाइस आपके माइक्रोफोन सेलेक्ट है, चाहे तो आप अपना नाम भी दे सकते हैं माइक्रोफोन का, एम आई सी सी मैंने नाम लिख दिया यहाँ पे। तो अभी देखिए मेरी आवाज़ जो है डिटेक्ट हो रही है। अब ये आवाज़ क्या है, ये मेरी इनपुट आवाज़ है, मैं बोल रहा हूँ ये इनपुट जा रही है हमारे कंप्यूटर को। अभी इस आवाज़ को मैं अगर ए वन पे सिलेक्ट कर देता हूँ, ए वन क्या था, ए वन थी हमारी जो कैप्चर कार्ड और जो मेरा कंप्यूटर की स्क्रीन है वो, ठीक है। अब जो मेरी आवाज़ है ना यहाँ पे कैप्चर कार्ड में भी आ रही है और मेरी जो आवाज़ है वो मेरी टीवी में भी जा रही है, टीवी का जो स्पीकर है ना उसमें भी जा रही है। अगर यहाँ पे सिलेक्ट कर अनसेलेक्ट कर दूंगा तो मेरी आवाज़ कहीं पे भी नहीं जाएगी, ठीक है। अगर मैं यहाँ पे ए टू सेलेक्ट कर देता हूँ, ठीक है, यहाँ पे ए टू यहाँ पे अगर मैंने सेलेक्ट कर दिया तो जो मेरी आवाज़ है वो मुझे ही सुनाई दे रही है इस वक्त, ठीक है। जो भी मैं हेडफोन है तो यहाँ पे मेरी आवाज़ आएगी, ठीक है। जो हेडफोन ए, क्योंकि ए टू हमारा ये वाला आउटपुट था, तो ये जो इनपुट लेगा यहाँ से और आउटपुट ए टू में दे देगा, तो मुझे जो जो मैं बोल रहा हूँ वो आवाज़ मेरी हेडफोन तक आ रही है। तो ए टू का ये मतलब है। तो ये चाहे तो आप इसमें कर सकते हैं। वैसे तो मैंने अलग से माइक्रोफोन अटैच कर रखा है मेरे इसमें स्ट्रीमिंग पीसी में, तो ये अलग से अटैच कर रखा है यहाँ पे बोया का एम वन, और ये मेरा हेडफोन का अलग है। ये वायर देख रहे हैं, तो ये वायर जो है ये अलग से अटैच कर रखी है मैंने यहाँ पे, तो ये इस तरीके से है। अगर यहाँ पे ए वन सेलेक्ट करूँगा मतलब ये जो मेरी वॉइस है वो कैप्चर कार्ड में भी जाएगी और मेरा जो टीवी है उसमें भी जाएगी थ्रू एच डी एम आई। और ए टू सेलेक्ट करता हूँ तो जो मैं बोल रहा हूँ ये आवाज़ मेरी आएगी वापस मेरे कान के थ्रू। क्यों आएगी? क्योंकि हम यहाँ पे माइक्रोफोन के सेक्शन में बैठे हुए हैं भाई, ठीक है। तो यहाँ पे ए टू भी अनसेलेक्ट कर देता हूँ। तो अभी ये जो आवाज़ है ये मुझे जो मेरी आवाज़ है ये तो मैं पहुँच स्पीकर तक पहुँचा रहा हूँ, लेकिन जो मेरी आवाज़ है ये मेरी कंप्यूटर तक नहीं पहुंच रही है फ़िलहाल, ठीक है। जैसे हम मैं वॉइस रिकॉर्ड करूँगा ना यहाँ पे, जैसे वॉइस रिकॉर्डर, ये आपका मतलब कंप्यूटर की डिवाइस है। कंप्यूटर की डिवाइस मतलब यहाँ तक आपकी आवाज़ जानी चाहिए। तो यहाँ पे मैं अगर रिकॉर्ड करूँगा ना तो यहाँ पे कुछ भी नहीं होगा, कुछ भी रिकॉर्ड नहीं कर रहा। देखिए हिल ही नहीं रहा है, बिल्कुल ऐसे स्टेबल है बिल्कुल, ठीक है। इसको कोई भी इनपुट नहीं मिल रही। तो यहाँ पे अगर मैं इसको सुनूंगा तो यहाँ पे कुछ भी रिकॉर्ड नहीं हुआ, ठीक है। तो ये कैसे करना है, यहाँ पे जो बी टू ऑप्शन दिया गया है ये स्पेशली इसीलिए दिया गया है आपको। अगर आप बी टू सेलेक्ट करते हैं ना तो जो आवाज़ है वो कंप्यूटर तक आपकी पहुँच रही है, समझ रहे हो बात। जैसे हम गेम खेलते हैं, मल्टीप्लेयर गेम खेलते हैं, ऑनलाइन जी टी फाइव गेम खेलते हैं, तो वहाँ पे आपने वहाँ तक अपनी जैसे ही मेरा पीसी है, मैं इसमें जी टी फाइव खेल रहा हूँ, ठीक है, लेकिन मेरी आवाज़ कंप्यूटर तक पहुँचनी चाहिए ना, तभी तो जी टी फाइव के अंदर जो वॉइस चैट होती है वहाँ तक आवाज़ जाएगी मेरी, ठीक है। तो यहाँ पे बी टू सेलेक्ट करना है आपने, ठीक है। और जो डिफ़ॉल्ट डिवाइस होती है ना, जैसे जी टी फाइव में आप जाएंगे तो वहाँ पे डिवाइस का एक वो मिलेगा, ऑप्शन मिलेगा, डिवाइस में जाएंगे तो वहाँ पे ऑक्स वाला सेलेक्ट करना आपने। यहाँ पर तो ये वाला सेलेक्ट करना है, लेकिन जो भी माइक्रोफोन की जो सेटिंग होती है ना, वहाँ पर आपने ये वॉइस मीटर ऑक्स नाम से होगा, ये वाला सिलेक्ट करना है, वॉइस मीटर ऑक्स इनपुट, ठीक है। तो ये आपने सेलेक्ट करना है वहाँ पे जहाँ पे भी माइक्रोफोन का सेक्शन दिखे वो चीज़, ठीक है। तो यहाँ पे वहाँ पे ये सिलेक्ट मत कर देना कि ये वाला सिलेक्ट मत देना, स्पीकर जो भी है स्पीकर रियल टेक ऑडियो ये सिलेक्ट मत कर देना, वरना आवाज़ नहीं आएगी। आपने बी टू सेलेक्ट सेलेक्ट करना है। बी वन सेलेक्ट करेंगे तो जो मेरी आवाज़ है वो मेरी यहाँ पे जाएगी, मतलब जो ये है ना, जो मेरे डिवाइसेस है यहाँ पे जाएगी। बी वन का आपका कोई खेल नहीं है, बी वन वर्चुअल इनपुट के लिए ये छोड़ो, ये बी टू आपने सेलेक्ट कर करोगे तो जो आपकी आवाज़ है वो आपकी कंप्यूटर के अंदर जाएगी, ऐसा नहीं कि इसमें जाएगी उसमें जाएगी, कंप्यूटर के अंदर। हाँ, ए वन में अगर यहाँ पे सैमसंग में पहुँचानी है इस माइक्रोफोन की आवाज़ तो यह ए वन सेलेक्ट कर दूंगा। यहाँ पे देखिए फुदकने लग गया यहाँ पे, तो ए वन, ठीक है, इसको मैं अनसेलेक्ट कर देता हूँ। अगर मुझे अपने कान तक पहुँचानी है, ठीक है, तो ए टू तक दबा दिया, ठीक है। तो इस तरीके से ये पूरा खेल होता है। यहाँ पे आप different type of device connect कर सकते हैं। यहाँ पे सिर्फ एक ही माइक्रोफोन है तो यहाँ पे कनेक्ट कर सकते हैं। अगर मान लीजिए मेरे पास एक और माइक्रोफोन होता तो उसको मैं यहाँ सेलेक्ट करके जो जहाँ पे भी आपने आवाज़ पहुँचानी है अपनी, वहाँ पे डिफरेंट डिवाइसेस में आप अपनी आवाज़ पहुँचा सकते हैं। तो यही खेल है पूरा ऑक्स जो भी voicemeeter banana है इसका। पता नहीं लोग इतनी सारी वीडियोस देखी मैंने, इतना कंफ्यूज करते हैं लोगों को, ढंग से बताते ही नहीं है। मैं खुद कंफ्यूज था तो थोड़ा समझने में टाइम लगा मुझे भी, लेकिन ये इस इसी तरह काम करता है। पता नहीं यहाँ पे ऐसे करके ये वॉइस मीटर ऑक्स है, इसको भी ऐसे सेलेक्ट कर देंगे, ये ऐसे सेलेक्ट कर देंगे, उनको कुछ पता तो होता नहीं कैसे काम कर रहा है, सभी सेलेक्ट करवा देते हैं और एक मतलब रट्टा मरवा के और पूरा मतलब बता देते हैं। मैं भी ऐसे ही कर रहा था, तो मैंने डिफरेंट डिफरेंट ऑप्शन जो है इसमें देखे कैसे कैसे काम करता है। ये इसका कोई काम नहीं है, जो कैसेट है ये अल छोड़ दीजिए।
इसमें आपका पूरा सेटअप हो जाएगा और इसको आप मिनिमाइज़ कर देंगे तो आप अपना गेम एंजॉय कर सकते हैं, अपनी आवाज़ को कहीं पे भी भेज सकते हैं डिफरेंट डिवाइसेस में। तो उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी और इसे काफ़ी सारे डाउट आपके क्लियर हो गए होंगे। तो आज की वीडियो को यहीं पे ख़त्म करते हैं और अगर आप चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।